अगर आप भी सोशल मीडिया के माध्यम से किसी डेटिंग ऐप का उपयोग कर रहे हैं तो ये खबर आपके लिए जानना बेहद जरूरी है। हो सकता है कि डेटिंग ऐप के माध्यम से आप भी किसी ठगी का शिकार ना हो जाएं। कानपुर पुलिस ने एक ऐसे ही गैंग का खुलासा किया है जो डेटिंग ऐप के जरिए लोगों को अपने जाल में फंसाकर मोटी रकम उनसे वसूलता है।
किदवई नगर पुलिस ने एक ऐसे ही गिरोह का खुलासा किया है जो डेटिंग ऐप के माध्यम से लोगों को अपने जाल में फंसाकर ठगी की घटना को अंजाम देता था। पुलिस ने इस तरह की घटना को अंजाम देने वालों में एक महिला सहित दो और आरोपियों को गिरफ्तार किया है। खुलासा करते हुए डीसीपी साउथ अंकित शर्मा ने बताया कि किदवई नगर पुलिस ने डेटिंग ऐप के माध्यम से प्रेम जाल में फंसाकर लोगों के साथ ठगी व फिरौती वसूलने के नाम पर तीन लोग, जिसमें प्रयागराज राज निवासी नैन्सी उर्फ तन्नू, कानपुर हरबंस माहौल निवासी संजोग और प्रयागराज निवासी सौरभ दत्त को गिरफ्तार किया है। डीसीपी साउथ अंकित शर्मा ने बताया कि गिरोह में शामिल नैन्सी उर्फ तन्नू डेटिंग ऐप के माध्यम से लोगों को प्रेम जाल में फंसाती थी और उसके बाद मुलाकात कर उनसे होटल देखने के नाम पर लोगों को होटल भेजती थी। जैसे ही वह लोग होटल देखने के लिए जाते थे तो इनके अन्य साथी और यह लोग गाड़ी लेकर फरार हो जाते थे, जिसके बाद यह लोग गाड़ी छुड़वाने के नाम पर लोगों से पैसे की वसूली करते थे और पैसे नहीं मिलने पर यह लोग चोरी की गई गाड़ियों को बेच देते थे।
देखिए, थाना किदवई नगर की टीम ने एक हनी ट्रैप के गैंग का खुलासा किया है, जिसमें ये तीन लोग पकड़े गए हैं, नैन्सी खान, संजोग जायसवाल और सौरभ दत्त। इसमें सौरभ और नैन्सी प्रयागराज के रहने वाले हैं और संजोग जायसवाल कानपुर का रहने वाला है। ये तीनों एक गैंग के तहत काम करते थे। इसमें जो महिला है वो डेटिंग ऐप के माध्यम से कई पुरुषों से दोस्ती करती थी। उसके बाद वो होटल जाने के नाम पे वो उनकी गाड़ी लेकर वहां से फरार हो जाते थे और गाड़ी छोड़ने के नाम पर फिरौती मांगते थे। इसमें एक प्रयागराज से इन लोगों ने एक गाड़ी इसी तरह से चुराई थी और कानपुर में आकर उस व्यक्ति को बुलाकर उससे फिरौती मांगी जा रही थी। मुखबिर के द्वारा कानपुर नगर, कानपुर नगर किदवई नगर पुलिस को ये सूचना मिली और इस पर कार्य करते हुए इन तीनों लोगों को हिरासत में लिया गया है और ये गाड़ी भी बरामद की गई है।
ऐसी ही एक घटना को इन गिरोह के लोगों ने प्रयागराज में अंजाम दिया था और उसकी गाड़ी को लेकर फरार हो गए थे और उसकी नंबर प्लेट निकालकर रास्ते में फेंककर कानपुर आ गए थे। चोरी की गई गाड़ी यह लोग कानपुर बेचने की फिराक में थे, जिसके बाद पुलिस को मुखबिर द्वारा सूचना प्राप्त हुई कि कुछ लोग चोरी की गाड़ी बेचने जा रहे हैं। इसके बाद पुलिस ने मुखबिर की सूचना पर इन तीनों को गिरफ्तार किया और उनका खुलासा हुआ।
इसमें तीन लोग अभी तक सामने आए हैं। इसमें गहनता से और जांच की जा रही है कि क्या अन्य लोग भी इसमें शामिल हैं या नहीं, और क्या पहले कोई नाम बदलकर या किसी तरह से इन लोगों का कोई आपराधिक इतिहास है या नहीं। देखिए, जितनी भी डेटिंग ऐप्स है जैसे कि टिंडर, बम्बल, क्वैक क्वैक, इसमें कई ऐप्स पर ये महिला अपना अकाउंट रखती थी और उन ऐप्स के माध्यम से ये कई लड़कों से दोस्ती करती थी। उसके बाद ये होटल जाते थे, वहां पर या तो होटल में अंदर जाते थे या फिर बाहर से ही अगर रूम चेक करने जा रहे हैं तो आदमी को अंदर भेजकर ये लड़की बाहर से गाड़ी लेकर फरार हो जाती थी और उसके बाद क्योंकि मोस्टली शर्म की वजह से जो पीड़ित है वो एप्लीकेशन नहीं देता था।
यह लोग डेटिंग ऐप के माध्यम से लोगों की गाड़ियां चुराकर बेच देते थे, जिसके बाद पुलिस ने चोरी हुई गाड़ी का पता किया और गाड़ी मालिक ने पूरी घटना पुलिस को बताई, जिसके बाद पुलिस ने न तीनों आरोपियों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है, बल्कि पुलिस को आरोपियों के फोन से कई अहम जानकारी भी मिली है, जो अभी यह और कोई घटना को अंजाम देने वाले थे। Sea News के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।